हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है blender 3.2 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना ब्लेंडर और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ब्लेंडर का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज में ही दिख जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो blender 3.2 दिख जाएगा। यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से भी आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर सेकंड टैब दिखेगा डाउनलोड का, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा download blender 3.2। हो सकता है जिस टाइम आप यहाँ पे आप डाउनलोड कर रहे हैं यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद यहाँ पे अपवर्ड वाला वर्जन आ जाएगा, इससे ऊपर का वर्जन आ जाएगा। उस केस में भी आपको सेम ही करना है। अब आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एरो का दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एरो पे क्लिक करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाए इंस्टॉलर, या तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने इसको सेव किया है। वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे, लेकिन इंस्टॉल करने से पहले एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये जो लेटेस्ट वर्जन है ये केवल 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम में ही चलेगा। चाहे विंडो 11 हो, 10 हो, 8 हो, 64 बिट होगा तो ही काम करेगा। यदि 64 बिट नहीं होगा तो आपके केस में ये काम नहीं करेगा। इसीलिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इंस्टॉल करने से पहले आपको चेक करना है आपके केस में 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है या नहीं है। यदि आपको चेक करना नहीं आता है तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा this PC, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में सिस्टम टाइप के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपके केस में ये जो लेटेस्ट वर्जन है ये काम नहीं करेगा, आपको इंस्टॉल नहीं करना है। यदि आपके केस में 64 बिट होगा तो आपके केस में ये काम करेगा। तो आपको क्या करना है, आपको इंस्टॉल करना है कि जैसे मैं बताऊंगा वैसे इंस्टॉल करना है। यदि जिन लोगों का 32 बिट है, यदि आप वो इंस्टॉल करना चाहते हैं उसको आपको ओल्ड वर्जन इंस्टॉल कर लीजिएगा। ओल्ड वर्जन आपके केस में काम करेगा लेकिन लेटेस्ट वर्जन काम नहीं करेगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो यहाँ से आप डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किया वो प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर को ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आपके केस में यहाँ पे डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन होगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्विक सेटअप करने के लिए। यदि आप लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। यदि आप शॉर्टकट चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप शॉर्टकट चेंज कर सकते हैं। सिलेक्शन आपको किधर चाहिए, लेफ्ट में चाहिए या राइट में चाहिए, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। स्पेक्ट्रम आपको कैसा चाहिए यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको थीम कैसा चाहिए यहाँ पे आप अपने हिसाब से थीम भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इस सॉफ्टवेयर को किसके लिए यूज करना चाहते हैं, यदि आप जनरल पर्पस के लिए यूज करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। यदि आप 2D animation बनाने के लिए यूज करना चाहते हैं तो इसको आप यूज कर सकते हैं। वीएफएक्स के लिए यूज करना है तो इसको आप कर सकते हैं। video editing के लिए यूज करना है तो आप यहाँ से क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जिस भी पर्पस के लिए यूज करना है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, यानी क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.